नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आध्यात्मिक उपाय चैनल में स्वागत है। हम गणेश जी को प्रणाम करते हैं तथा आदरणीय श्रद्धेय पंडित श्री चंद्रधर पांडे जी को प्रणाम करते हुए आज का यह एपिसोड शुरू करते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, कई लोगों ने हमसे यह जानने की कोशिश करी कि उत्तम संतान प्राप्त करने के क्या उपाय हैं, हमारे शास्त्रों में क्या विधान बताया गया है। दोस्तों, एक बात आपको ध्यान में रख के चलना पड़ेगा कि जो भी हम कर्म करते हैं उसका एक फ्रेम बनता है, उस फ्रेम में हम रहते हैं। जैसे आपने फ्रेम ऑफ रेफरेंस साइंस में पढ़ा होगा, तो उसी ईश्वर ने एक ऐसा उनका अलग ही साइंस है, बहुत ही अलग टेक्नोलॉजी है कि हम अपने चारों तरफ के वातावरण को अपने कर्मों द्वारा बदल देते हैं। जैसे हम कर्म करेंगे वैसे ही उस फ्रेम पर तैयार होता है, उसके अंदर हम होते हैं और वैसे ही सारी सुविधाएं हो जाती हैं। जैसे हम जि, जितने अच्छे से हम कोई काम करते हैं उतना अच्छा फल मिलता है। तो वैसे ही ये हमारे आध्यात्मिक उपाय का है। तो बड़ा सरल उपाय है दोस्तों, जिसको मैं आपके सामने बताने जाऊंगी। तो इसमें क्या है कि कार्तिकेय जी का, भगवान शंकर और पार्वती जी के पुत्र कार्तिकेय जी के पूजन से उत्तम दीर्घजीवी और आपका अच्छे गुणों वाला संतान हम प्राप्त कर सकते हैं। तो हमें सबसे पहले मैं अपने कार्तिकेय जी को प्रणाम करूंगी कि वो अपना आशीर्वाद हम पे बनाए रखें और जो उनका पूजा अर्चना कर रहा है उनको वह आशीर्वाद दे कि उन्हें उत्तम संतान की प्राप्ति हो। तो मुख्यतः संतान प्राप्ति के तीन व्रत बताए गए हैं दोस्तों। पहला है चैत्र शुक्ला षष्ठी का व्रत। चैत्र के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि का व्रत करना चाहिए। तो कार्तिकेय जी के आशीर्वाद से चिरंजीव पुत्र प्राप्त होता है, दीर्घायु पुत्र प्राप्त होता है। इसके बाद है आपका वैशाख शुक्ला षष्ठी। वैशाख के शुक्ला षष्ठी में अगर कार्तिकेय जी का आप व्रत और पूजा करती हैं तो आपको मातृ सुख का जरूर लाभ होगा।
और आपका है आषाढ़ शुक्ला षष्ठी। आषाढ़ के शुक्ला षष्ठी का यदि आप व्रत करती हैं तो भी आपको संतान की प्राप्ति होती है। यह बहुत ही सरल है, आसान है और इसमें कोई आपको धोखा नहीं है। जैसे कि कुछ दुर्गुण युक्त ब्राह्मण ठगने का प्रयास करते हैं, तो ऐसा इसमें कोई उपाय मैं आपको नहीं बताऊंगी जिससे आप ठगे जाएं। ये बड़ा ही आप यदि आप श्रद्धापूर्वक इस उपाय को करती हैं तो आप ज़रूर आपको मातृ सुख, पिता सुख का लाभ होगा। दोस्तों, हमें पूरे विश्वास के साथ कार्तिकेय जी का पूजन करना चाहिए, व्रत करना चाहिए, जिससे उत्तम संतान की प्राप्ति होती है। दोस्तों, वीडियो के अंत में ऐसे अगर उपाय मैं बताऊंगी तो एक बात ज़रूर जोड़ना चाहूँगी कि ये जो उपाय है और इनके लाभ हैं, ये कई तरह से प्रभावित होती हैं। यदि आप बुरे कर्म कर रहे हैं, किसी को कष्ट दे रहे हैं, धोखा दे रहे हैं, तो निश्चय ही इस उपाय का लाभ आपको धीरे धीरे होगा। इसका किसी भी उपाय का, आध्यात्मिक उपाय का लाभ धीरे धीरे होगा। वैसे ही होगा जैसा कि अगर आपके खिड़की पे धूल जमे हो तो सूर्य की रोशनी तो उतनी ही है, लेकिन आपको कम प्राप्त होगा। तो अपने बुरे कर्मों का धूल जितना अपनी ज़िंदगी से साफ कर सके साफ करें। तथा कुछ मौलिक बातें और हैं, जैसे कि आपकी कुंडली में दोष होना, आपके घर में दोष होना, या किसी प्रकार का अगर आप ऐसे किसी समस्याओं का आपको लग रहा है, अनुमान लग रहा है कि कहीं हमारे घर में कोई अन्य दोष तो नहीं है, हमारे कुंडली में कोई दोष तो नहीं है, तो आप हमसे निःशुल्क परामर्श कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमारा मेल आईडी दिया हुआ है, आप उस पर मेल करें और अपनी समस्याओं का निःशुल्क समाधान पाएं। आपका सेवा ही हमारा मुख्य उद्देश्य है यूट्यूब पे आना। नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा।